तो बच्चे BPSC AUDITOR का आप जानते हैं कि जो सिलेबस है, सिलेबस मैथमेटिक्स ऑप्शनल का सेम सिलेबस है जो कि आपका कंबाइंड सिविल सर्विस एग्जामिनेशन का होता है। ठीक है, मतलब इसका भी दो पार्ट में ये सिलेबस डिवाइडेड है। तो फर्स्ट पार्ट आप इधर पार्ट वन बोल दो, part one, and here let us talk about part two. Okay, तो चूंकि आपके पास समय बहुत कम है तो वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन-कौन से हो सकते हैं तो वो मैं आपको जल्दी जल्दी बताने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, part one of the syllabus में सबसे इंपॉर्टेंट जो है बच्चे लीनियर एल्जेब्रा होता है, लीनियर अलजेब्रा। ओके, अगर इसका क्वेश्चन अगर छूट गया तो मतलब सोचो आप सिलेक्शन फिर होना बहुत मुश्किल हो जाएगा वो, क्योंकि लीनियर एल्जेब्रा से आपको दो क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन नंबर वन ए और question number one B, as simple as it is. तो ये बात बिल्कुल दिमाग में रखना है कि लीनियर एल्जेब्रा हमें किसी भी कीमत पे, किसी भी सूरत पे कंप्लीट करके जाना है एग्जाम से पहले। ओके, सेकेंड टॉपिक अगर बात करते हैं सो that is calculus. ठीक है, कैलकुलस में इसके अंदर में जो होगा सो दो पार्ट होगा आपका, वन वेरिएबल कैलकुलस होगा और एक मल्टी वेरिएबल कैलकुलस होगा। फाइन, तो part A of the syllabus में आपका सबसे दो इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको कंप्लीट करना है, लीनियर एल्जेब्रा, कैलकुलस। अगर आप ये कैलकुलस कर लेते हैं उसके बाद आपको ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन करना है। फाइन, ये तीन टॉपिक इधर मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गए। इसके बाद का एक टॉपिक है जो फोर्थ टॉपिक अगर हम बात करें तो दैट इज वेक्टर कैलकुलस। ठीक है, चार टॉपिक हम बात कर रहे हैं, linear algebra, calculus one variable और calculus multi variable, ordinary differential equation जो आप देख रहे हो, और वेक्टर कैलकुलस। बच्चे बिलीव मी, अगर आप इतना पार्ट अगर आप कर लेते हो ना, ये चार पार्ट अगर आपने अगर अच्छे से कर लिया तो आपका पार्ट ए वाला जो काम है बहुत हद तक अस्सी परसेंट काम आपका इधर से हो जाएगा और बहुत अच्छे मार्क्स आप यहाँ पे अटेंड कर सकते हो। ठीक है, तो लीनियर एल्जेब्रा आपको सबसे पहले करना है फर्स्ट प्रायोरिटी में। कैलकुलस चूंकि आप बारहवीं वाला पढ़े हुए हो, ग्यारहवीं बारहवीं में कैलकुलस, तो वन वेरिएबल कैलकुलस पहले करो, उसके बाद आप मल्टी वेरिएबल कैलकुलस पे आओगे। ठीक है, ये सब चीज हो जाएगा उसके बाद छोटा सा टॉपिक है ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, बहुत ही छोटा सिलेबस है, वेरी स्मॉल सिलेबस है ना।
स्मॉल सिलेबस किसका है बच्चे? तो ये ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन का है। बीपीएससी के एग्जाम के लिए बहुत ही छोटा सिलेबस है, लेकिन हम यूपीएससी का एग्जाम के बारे में बात करेंगे तो बहुत ही बड़ा सिलेबस होता है ओडी का। ओडी का मात्र चार टॉपिक ही आपको पढ़ना है। तो अगर आपने कभी सिलेबस उठाकर देखा होगा तो आपको ये चीज़ रियलाइज़ कर पाओगे कि ओडी का जो सिलेबस जो बीपीएससी के लिए है बहुत ही कम दिया हुआ है, आराम से इसको कर सकते हो। फिर क्या आती है बात वेक्टर कैलकुलस का। तो vector calculus is more और less dependent on your multi variable calculus. यहाँ पे भी आप पार्शियल डेरिवेटिव्स निकालते हो, डिफ्रेंशिएशन वगैरह करते हो, तो अगर आपको मल्टी वेरिएबल कैलकुलस अच्छे से है तो फिर वेक्टर कैलकुलस आप बहुत अच्छे ढंग से आप जल्दी जल्दी निपटा दोगे, ठीक है। तो let's move to the second part. Second part of the syllabus में मैं बताता हूं आपको कि कौन-कौन से टॉपिक आसान है और उनको आपको सबसे पहले करना है। अब उतना पढ़ने का आपके पास समय नहीं है, अब बस है कि बस जो चैप्टर है उसको कॉन्सेप्ट को रिवाइज कीजिए, थोड़ा प्रॉब्लम शीट वगैरह है उसको कर लीजिए और फिर आगे बढ़िए, ठीक है। अगर आपको इन चारों चैप्टर्स को समझने में बहुत डिफिकल्टी हो रही है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, जो नंबर आपको गिवन है स्क्रीन पे, आप हमारा कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा जो वही बैच चल रहा है बच्चे, तो बैच में भी अभी यही दो टॉपिक जो है सो हम लोग करा रहे हैं। First is calculus, calculus plus आपका लीनियर अलजेब्रा, यही दो टॉपिक चल रहा है। चार महत्वपूर्ण टॉपिक्स जो हमने आपको बताया, calculus, linear algebra, vector calculus, vector calculus, okay, and plus ordinary differential equation. ये चार टॉपिक्स को बहुत ढंग से करना है। अगर आप अच्छे ढंग से नहीं कर पा रहे हैं, प्रॉब्लम हो रहा है, तो, तो तुरंत आप हम लोग से संपर्क करें, we will help you out, ठीक है। हम लोग आपके कठिनाइयों को समझते हैं, काफ़ी टाइम हो चुका है, आप लोग मैथमेटिक्स से दूर हो चुके हो। एक बार कनेक्ट करने के लिए आपको क्लासेज वगैरह जो है सो थोड़ा सा आप ले लोगे तो फिर चीज़ें आसान हो जाएगी। अदरवाइज अगर आप खुद से कर सकते हैं वेल एंड गुड, आप ये चारों टॉपिक्स को कंप्लीट कीजिए। Okay, so let's move to the part two of the syllabus. Part two of the syllabus में सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है आपका इधर न्यूमेरिकल एनालिसिस है बच्चे, न्यूमेरिकल एनालिसिस, ठीक है। ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फाइन। अगर हम सेकंड टॉपिक के बारे में बात करें तो that is LPP, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, जल्दी से हो जाता है, क्वेश्चन भी इसके आते ही हैं, ठीक है। तो फर्स्ट चैप्टर आपको इधर न्यूमेरिकल एनालिसिस करना है, सेकंड एलपीपी करना है, थर्ड जो चैप्टर है बच्चे यहाँ पे कॉम्प्लेक्स एनालिसिस है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, ठीक है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस को करना है। ये तीन टॉपिक इधर और चार टॉपिक आपको कैलकुलस में। सबसे पहला काम है आपको इतना करना होगा, ठीक है। एक टॉपिक आप पार्ट टू में बढ़ा सकते हो, जो आपने ओडी पढ़ा है पार्ट वन में, सेम उसके पैरेलल में चलता है PD, partial differential equation. Okay, तो चार चार टॉपिक आपको हमने पार्ट वन में भी बताया है, पार्ट टू में भी बताया है। बहुत आसानी से आप कोई भी किताब लेकर स्टार्ट कर सकते हो। दिक्कत आती है तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे कोर्सेज चल रहे हैं जिसमें अभी कैलकुलस और लीनियर एल्जेब्रा ये दोनों टॉपिक्स अभी हम लोग करा रहे हैं। ओके, तो हम लोग आशा करते हैं कि जो गाइडलाइन आपको दिया जा रहा है आप उस पर स्टिक करके अपना काम करेंगे और अपने मुकाम को जल्दी हासिल करेंगे। Thank you so much for watching this video. We will meet in the next video. तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।